रादे- रादे दोस्तों हम समझतेrang कि शनी जड़ सनी की साड़े-साथी में हो तभी हमें पीडा देतेक हैं यह हमारी धिया चलरी यह तभी पीडा देते делает दोस्तों सनी आति कि कुंडली में किस भाव में वैठे किस भाव पर उसकी द्रश्टी पड़ रही है सनी में कितनी डिग्रियां हैं वो आपके लिए कारक हैं या नहीं कारक हैं इस सभी आपकी कुणली के वो शनी निर्धारित करते हैं कि वो आपके जीवन में कितना धन बैवाब एशर दिलवाने वाली है क्योंकि कालकुर्शी कुणली में दस चलने वाले यानी एक रासी में ठाईवर्स रहते हैं अनर्ग्रहों की एपिक्षा सबसे ज्यादा जो धीमी गति से चलने वाले रहें सज़से यह ठंडे रहें यानि कि उदासीन ग्रहें तो जीज भाब में बैठ जाते हैं उस भाब से संब्धित आपको उदासीनता दे देते हैं लगन में बैठ जाते हैं शनी तो आपको बहुत अधिक सुस्त बना देते हैं हर काम आपके बिलंब से होते हैं बहुत अधिक प्रयासों के बाद आपको सफलता मिलती है जहां एक व्यक्ति को एक बार में सफलता मिल जाती वहां को अधक परिश्रम करना पड़ता है वही इस्तिती होती है अगर सब्तम में बैठी हो क्योंकि वहाँ से बैठ कर भी वह लगने को दिख रहे होते हैं तो ऐसा व्यक्ति उदासीन रहता है मन उसका शांत रहता है बहुत अधिक किसी से जुड़ना ऐसे व्यक्ति पसंद नहीं करत जिससे कि आपको लाव मिल सकें पंचम भाब में बैठी हो सदी यहां आपको शिक्षा और ग्यान तो देते हैं लेकिन उस ग्यान का आपको भरपूर लाव नहीं मिलने देते हैं इसके साथ ही पंचम में बैठ कर आप शरी अपने घर यानि 11 घर को देख रहे होते तो यहां लाव के रास्ते आपके लिए बिल्कुल पूरी तरीके से बंद करते हैं तो जब जब शनी आपके पंचम इस्थान से गुजरेंगे तब तब आपको यह पिराएं होंगी कि धन आपका जगए जगए अटकना शुरू हो जागा और उस इस्तिती में आपके पास धन वापस नहीं आएगा छटे भाव में बैटे हैं आपके शनी तो यहां शनी आपको क्योंकि बार्वे घर को देख रहे हैं यहां आपको सत्रू गिरोधियों से तो शान्ती दिलाते हैं पर इसके विप्रीद इसके बावजूर आपको सारी वीग पीड़ा बहता दिख देते हैं पे अश्टम भाव में बैठे होते हैं शनी तो यहां से आपके यह दोतिय भाव यानि कि धन भाव को देख रहे होते हैं तो आपके पास धन आ भी रहोगा तब भी आपको मन में निराशा होगी वो प्रसनता नहीं होगी आपको कि आपके पास धन आ रहा है हालां कि अश्टम क पर देख रहे होते हैं अगर यहां कोई कुरूर गिरा बैठा हो राभू बैठा होई जब राहू सामने होगा सगर्ण भाव में के तू सामने होगा तो यहां की कुल्ली में पित्रदोष बना देता है बाणी आपकी खराब हो जाती है आपके बाणी से ही आपके बात करने के लहचे से ही आपके सत्रु विरोधी आपके पैदा होने लगती है अगर दसम भाव में आपके शनी होते हैं तो यहां बैठे वो शनी चतुर्त भाव को देख रहे होते हैं चतुर्त भाव को देख नहीं यानि कि वो आपकी मा का घर वो सब कुछ दिलाते हैं तो इससी तरह से अगर चतुर्तभाव में बैठी हैं तो दो बैठी हों। आपको भूमिभुण बहुंदा चक्रूर्ट rif और चंण्रवाई यहां की याकर कारत होते हैं तो कहां नोगा तो कहां नुगम को बुस्ति कारत कर ना हो कित्नहें कुछ बिक दे रहे होंगए फिर भी कहीं न कहीं मनिकि क्षान्ट नहीं होगी हम समझते हैं कि सनी की ढहिया या सनी की साड़े साती परेसान करती है नहीं दोस्तों सनी का हमारे लगने से संबंद बनाना हमारे जतुर्थ भाव से संबंद बनाना सब्तम से संबंद बनाना अस्टन से संबंद बनाना ये हमें कहीं न कहीं मांसिक अशान्ती बहुत अधिक देता है पिडाएं बहुत अधिक देता है सब कुछ होने के बाब जुद हमें खाली-खाली पर लगता है हमें लगता है हमारे पास खुछ भी नहीं है इसके लिए मैं आपको आज विशे शुपाय दे रहे हैं आपको अगर इस तरह की परिस्तितियां दिख रहे हैं आपको ये जानने की पर षाद श्यक्ता नहीं है कि सनी आपके कहां बैठे हैं बहुत एदिक रोग बीमारिया हो रहे हैं यद्धन आगमन के रास्ते पूरी तरह से आपके बंद हो गए हैं, शत्रु भिरोधी बहुत अधिक बढ़ गई हैं, मन की अशान्ती बढ़ गई हैं, बहुत अधिक परिशान हो रहे हैं, आपको लगता है कि चारों तरफ से आपके सारी रास्ते बंद हो गए हैं, तब आप आपको कटोरी नमा जुटिसरा अंधीपक बोलते हैं वह आ जाए एक शमी का पौधा लाना है आपको शमी एश एच म आई शमी शमी का पौधा एक आपको गमला जिसको हम पौट बोलते हैं जिसमें पेड़ पौधे लगाते हैं उसके अंदर मिट्टी आपको लेनी है यह गदिया की ज़िए सर्सों का तेल चाहिए सात में आपको प्रेयोग कर सकते हैं तो किसी भी शनिवार को यह आपको एक ही बार प्रेयुक करना है जीवन में प्रेयोग नहीं करना है इस प्रेयोग करने से शनी आपके शांत हो जाते हैं और धीरे दीज़ेगो आपके फिवर में आ जाते हैं और आपको इनसे लाख मिले रागता है तो क्या करना है आपको शरिवार वाले दिन उस कुलड में आपको सर्सों का तेल भरना है मिटी का कुलड सरसों का तेल भरने के बाद उसमें अच्छे साब अपना चेहरा देखिए चेहरा देखने के बाद फिर आप उस पर धक्कन रख दीजे और उसको चाहे तो ब्लेक सीमेंट से बंद कर दीजे और चाहे तो एंसिल से बंद कर दीजे अब अपने सिर से साथ बार एंटी क्लोग वास यानि उल्टा घुमाना है साथ बार उसको साइड में रख दीजे अब जो आपने गंबला लिया है उसमें थोड़ी सी मिट्टी डालिए इस लोटे को बीच में इस कुलण को बीच में रख दीजे उसके बाद इसमें मिट्टी डाल कर इसमें शमी का पौधा लगा कर अपने घर के पश्रिम दिसामया प्रग दीजे और वहाँ पर नित्ती इसमें थोड़ा सा जल लगाते रहे हैं शनिवार शनिवार आप इसके नीचे एक चौमुखा सरसों के तेल का दीपक जलाईए अपनी बालकनी में रख लीजिए अपने भार खुले हुए इस्थान पर आपको इसको रखना है सरसों के तेल का साम की समय दीपक जलाईए और एक माला ओम चंप सनिश्राय नमा मंत्र की जाब कीजिए महिने सबा महिने के अंदर आपके कुणली में कैसे भी समी पीडा पहुचा रहे हैं वहांगे आपको मन की शान्ती सब कुछ आपकी शान्त होने लगेगी और धीरे धीरे आपको समी से शुपल मिलने लगेगे इसके साथ ही आपको एक प्रयोग और करना है नियमित आपको सुभे के समय शिवतांडविस्त्रो जरूर सुनना है शिवतांडविस्त्रो जो की स्वय रामड रचित है रामड की रचना से सुनने मात्र से ही भुले नाती क्रपा आपको मिलने लगती है तो ये नियमित आप सुनिए सुभे के समय और नियमित साम के समय शनी मंतर का जाप कीजे सुभे के समय दिम के समय शनी मंतर का जाप नहीं करना चाहिए साम के समय कीजे और शनिवार शनिवार इसके नीचे दीपर जलागी अगर पौधा चला जाता है तो आप नया पौधा लाकर लगा लिजे इसमें और इस गंबले को आप इसी तरह से रखा रहने दिजे तो बहुत ही चमक कारी को पाए है कैसी भी आपको सनी की साड़े साती, सनी की धया, सनी की महादसा, सनी की पीडा, कंटक सनी या आपको कैंसर जैसी बीमारी है, भयानक कोई रोग हो गया है, किड्मी इत्यादी का कोई रोग हो गया है, आपको घुटने पाउं पेर कमटी तकलीफ है, मन अशान्थ है, अब डेप्रेशन की दवाईयां खा रहे हैं, तब इस प्रयोग का आप जरूर कर लेजेगा दोस्ते, आप इसमे इनकी घ्रेप रस्तितों के अधर में प्रयोग हो तो यहार किया जाता है, आपकी कोई विराशी हो, जन्मांग में प्रहों की कोई भी अवस्ता हो, आप किसी भी देश में, किसी भी भासा से बिलोग करती हो, किसी भी धर्म से बिलोग करती हो, यह दस वर्षत के बच्चे स सबसे पहले आपके अमान से प्तनाब दूर होता है और अग लेन होती है इमनिटी बूष्ट होती है सोचे हुए कार्या आपके समय से होने लगते हैं 21 मई 2 हजा 22 दिन शनिवार आज का राहू काले 8 बच कर 50 मिनट से 10 बच कर 30 मिनट तक इससे में आपको कोई विशुबनया कारारम नहीं करना चाहिए अविजीत मूर्थ का समय है 11 बच कर 50 मिनट से 12 बच कर 45 मिनट तक इस समय आपको विशुबनया कारारम कर सकते हैं आज की अम्रत की भून में आपको पांच काली मिर्च के दाने एक उड़ के टुपड़े के साथ में जवा जवा कर आपको इसको सेवन करना है आज का चाबली अक्षर है अमन वाला आप इस आप सब्ड को रेड कलर के पैंसे लिखे, फोल करके अपने पास रखे, 24 कंटे तक साथ रखे, दोसी दर बाढ़ कर किसी पेट की चर्म में छोड़े आप जिनका बर्थडे या मेरे जन्यवर्सरी उनका इवर्शोभो ऐसी में आप सभी के लिए मंगल काम ना करती है वो बच्चे मेला प्रस्वूश जिनका बर्थडे तो है वो पती पती चिकी मेरे जन्यवर्सरी किशी विवर्स में आपकी बर्थडे या मेरे जन्यवर्सरी वेप्रेव कर रहेंगे वाइट कलर के पेपर पर ग्रीन कलर से फाइब नंबर लिखेंगे फोल करके अपने पास रखेंगे तो यह अंग आपको वर्श वर्श वर्शुपता बदान करता रहेगा अनकोई बर्ती से 24 कंटे तर लिखकर अपने पास रख सकता है इसके लावा दूस्तों आप भी किसी समस्या से जूच रहे हैं निधान नहीं मिल रहा है तो इक पर कुण्ली का विश्रेश रख कराएं इसके पे साथ में डेस्प्सन वाक्स है मेरा वाट्सेप नंबर है मेरा कॉल नंबर है 8077-506510 इस नंबर पर आप कॉल या मेसेज के द्वारा प्रोसीजर जाल सकते हैं पूर्ली विश्रेश रख का है यह सुगता पेड़ें आपको फीस देनी होती है कि दोस्कों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक से सब्सक्राइब जरू कर दीजे कमेंट में जय माता दी रादे रादे अवर्श लगी इसके लावा किसी अन्य विश्रेश पर वीडियो चाहते हैं वो भी लिखिए आप कमेंट सेक्शन में यूट्यूब के करेक्ट होने पर संड़े वाले वीडियो में आप पुष्यन को जरूर लिया जाएगा इथा तो दोस्तों अप इन उपाइयों का भरकूर फायदा उठाईए इन उपाइयों को स्रद्द्दा के साथ में करते हैं साथ में जादू यक्र करते हैं अम्रत की बूंद और जाद आवेटे के साब